Hello Students, आज मैं आपके लिए बिजनेस स्टडीज़ का टॉपिक लेकर आई हूँ। ये आपका चैप्टर इलेवन जो क्लास ट्वेल्थ में टॉपिक है, marketing management चैप्टर है आपका, राइट। marketing management की बेटा मैंने और भी टॉपिक पे वीडियो अपलोड की हुई हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर लीजिए। और बेटा मैंने आपको जो चैप्टर टेन फाइनेंशियल मार्केट है उसका चैप्टर की ऑलमोस्ट सारी वीडियो, ये सारे लेक्चर्स मैंने अपलोड कर रखे हैं, आप प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर लीजिए एक बार। अगर आपको और किसी भी टॉपिक को समझना है या टॉपिक की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए मुझे। इवन आपको अकाउंट्स का भी कोई टॉपिक समझना है, कोई कंटेंट समझना है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को लिख कर दे सकते हैं कि मैम आप हमें इस टॉपिक पे समझा दीजिए, राइट बेटा। और दूसरे टॉपिक्स भी की भी वीडियो मैंने अपलोड की हुई हैं, जैसे कि प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट चैप्टर है आपका, आपका ट्वेल्थ का चैप्टर वन है नेचर ऑफ मैनेजमेंट, उसकी वीडियो मैंने अपलोड की हुई है, तो प्लीज़ एक बार प्ले लिस्ट में जाकर चेक कर लीजिए। इवन बेटा मैंने वन मार्क के क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं आपके, उसकी वीडियोस भी अपलोड की हुई हैं। और बिजनेस प्रोजेक्ट फाइल किस तरह से बनाए, क्या-क्या कंटेंट उसमें मेंशन करें, वो वीडियो भी अपलोड की हुई है। तो एक बार प्लीज़ बेटा मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप मेरी प्लेलिस्ट में जाकर चेक कीजिए, ठीक है। और जो आपको अगर कोई रिक्वायरमेंट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए। तो बेटा ये चैप्टर हमारा marketing management है, चैप्टर आपका इलेवन क्लास ट्वेल्थ। इसमें जो एक मार्केटिंग मिक्स का एलिमेंट होता है प्रोडक्ट मिक्स, आपको पता है चार एलिमेंट होते हैं, चार मिक्स होते हैं मार्केटिंग मिक्स के, product mix, place mix, price mix, promotion mix. तो बेटा प्रोडक्ट मिक्स में जो हमें डिसीजन लेने होते हैं, मेजर डिसीजन हमें BRANDING, पैकेजिंग और लेबलिंग से रिलेटेड डिसीजन लेने होते हैं, राइट बेटा। अब BRANDING डिसीजन क्या होता है, BRANDING के बारे में हम पूरा डिटेल में समझेंगे जो आपके सिलेबस में है, ठीक है, उसके बारे में समझेंगे। BRANDING का मतलब क्या होता है बेटा, जैसे कि सपोज आप कोई प्रोडक्ट बना रहे हैं, उस प्रोडक्ट को आप मार्केट में बेचना चाहते हैं, तो आप चाहते हैं कि भाई मेरे इस प्रोडक्ट का कोई नाम हो ताकि पब्लिक में या मार्केट में जो कस्टमर्स हैं उसको पहचानें, उसको आइडेंटिफाई करें, ठीक है। तो जब आप नाम रखते हो ना उस प्रोडक्ट का, या कोई साइन देते हो उसको, या कोई सिंबल देते हो, उसी प्रोसेस को बेटा BRANDING कहते हैं, राइट। तो BRANDING क्या है, एक is that process of giving a name और अ साइन और अ सिंबल, ठीक है, और एटसेट्रा टू अ प्रोडक्ट। जब आप अपने प्रोडक्ट को कोई नेम, कोई साइन और सिंबल देते हो, उस प्रोसेस को हम BRANDING कहते हैं।
ठीक है। अब ऐसा भी नहीं है कि भाई चलो आपने अगर मान लो सपोज आप सोचते हो कि नहीं नहीं चलो हम ब्रांड नेम नहीं देते हैं तो हम क्या करते हैं कि हम ऐसे ही मार्केट में बेचते हैं। तो सपोज आप पेन बना रहे हो या कार बना रहे हो या कोई फुटवेयर बना रहे हो, ठीक है, तो आपने पेन बनाकर मार्केट में बेचा, तो क्या आप आइडेंट को कस्टमर जो है आपके प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि भाई हाँ ये आपका ही पेन है? ठीक है, तो ये पॉसिबल नहीं है कि उसके ही जो, जो प्रोडक्ट जिस क्लास का है उसी प्रोडक्ट के नाम प्रोडक्ट से वो मार्केट में बिके, यानी कि जेनरिक नेम से बिके। जेनरिक नेम मतलब बेटा name of the class of the product. Generic name मतलब होता है कि जो प्रोडक्ट का नेम होता है उसको जेनरिक नेम कहते हैं। जैसे कि कार हो गया, टेलीविज़न हो गया, पेन हो गया, फुटवेयर हो गए, क्लोथ हो गए, ठीक है, टी शर्ट्स हो गई, शर्ट्स हो गई, ये सब जेनरिक नेम है। ठीक है, रेफ्रिजरेटर हो गया, राइट, वॉशिंग मशीन हो गई, माइक्रोवेव हो गया, हाँ, जूसर हो गया, ये सब क्या है, जेनरिक नेम है। लेकिन ब्रांड नेम वो होता है कि जब जेनरिक प्रोडक्ट को, जेनरिक नेम को आप ब्रांड नेम में कन्वर्ट कर देते हो। ठीक है, तो जैसे कि एग्जांपल, जैसे कि कार में कितने सारे ब्रांड नेम है, आपका बी एम डब्ल्यू है, वेगन are है, फीगो है, मारुति है, बलेनो है, राइट। तो ऐसे जो, आ, प्रोडक्ट के नाम दे रखे ना अलग-अलग कंपनी ने अपने प्रोडक्ट के, उनको ब्रांड नेम कहते हैं, और जो प्रोडक्ट होता है ना उसको जेनरिक नेम बोलते हैं। ये आपसे प्रोजेक्ट में भी पूछा जाता है बेटा कि जेनरिक नेम और ब्रांड नेम में क्या डिफरेंस है जब आप वाइवा देते हो। तो और ऐसे ही टेलीविज़न है, टेलीविज़न में भी ब्रांड नेम कितने सारे हैं, सैमसंग है, सोनी है, वीडियोकॉन है, एलजी है, ठीक है, और टेलीविज़न क्या हो गया, जेनरिक नेम हो गया, राइट। बेटा BRANDING से रिलेटेड ना कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, उन इंपॉर्टेंट टर्म्स को हम समझ लेते हैं, राइट। पहला जैसे टर्म है ब्रांड। ब्रांड क्या होता है? ब्रांड is a name, कोई नेम हो गया, या कोई टर्म हो गई, या कोई सिंबल हो गया, या कोई डिज़ाइन हो गया, या साइन हो गया कोई, या कॉम्बिनेशन ऑफ देम, इन सब का कॉम्बिनेशन हो गया, name, term, symbol, design, sign, इनका कोई कॉम्बिनेशन हो गया, ठीक है, जिनको आप यूज़ करते हो कि आपके प्रोडक्ट या आपकी गुड्स और सर्विसेज आइडेंटिफाई की जाए, ठीक है, और आपका प्रोडक्ट जो है आपके कॉम्पिटिटर से डिफ्रेंशिएट हो, उसको ब्रांड बोलते हैं, ठीक है बेटा। अब ब्रांड मतलब जैसे कि बाथिंग सोप है, अब बाथिंग सोप के केस में बहुत सारे ब्रांड अवेलेबल हैं, लक्स है, डिटोल है, सिंथोल है, विवेल है, हमाम है, डव है, राइट, ऐसे बहुत सारे नाम हैं, उनको हम brand name, sorry brand name नहीं, ब्रांड कहते हैं, ठीक है। ब्रांड नेम क्या होता है? ब्रांड नेम और ब्रांड मार्क, ये ब्रांड के बेटा दो पार्ट हैं।
ब्रांड के दो पार्ट हैं, एक नेम और दूसरा मार्क। ठीक है बेटा, अब देखते हैं ब्रांड नेम। ये टर्म बेटा अलग अलग हैं, बहुत ध्यान से समझना। Brand name that part of brand, brand name वो होता है जो ब्रांड का पार्ट है, ठीक है, जिसको हम बोल सकते हैं। We can be, we can speak easily means brand का वर्बल पार्ट, जो ब्रांड का वर्बल पार्ट होता है जिसको हम बोल सकते हैं उसको ब्रांड नेम कहते हैं। ठीक है, जैसे कि डीलक्स है, एशियन पेंट्स है, पोलो है, स्ट्रेप्सिल्स है, जिनको हम बोल सकते हैं बेटा, उसको क्या बोलते हैं, ब्रांड नेम, राइट बेटा। अब नेक्स्ट टाइम है हमारी ब्रांड मार्क। ब्रांड मार्क क्या होता है बेटा? ब्रांड मार्क भी ब्रांड का वो पार्ट होता है which appears in the form of symbol, जिसको हम किसी सिंबल में, किसी डिज़ाइन में या किसी डिस्टिंक्टिव कलर में, कोई डिफरेंट कलर में हम उसको प्रेजेंट करते हैं। किसको प्रेजेंट करते हैं? अपने प्रोडक्ट को प्रेजेंट करते हैं। मतलब ये वर्बल पार्ट नहीं होता ब्रांड का, ठीक है, it is not verbal part of brand. ठीक है, जैसे देखा होगा आपने ब्रिटानिया के बिस्किट पे जो टाइगर का साइन होता है, ठीक है, टाइगर का डिज़ाइन होता है। जैसे पेप्सी की बॉटल पे रेड एंड ब्लू बॉल होती है, ठीक है, जो ये मार्क हैं, जो ये डिज़ाइन है, जो ये सिंबल है, ठीक है, we can not speak of that that part of brand. ठीक है, जैसे एरो साइन होता है नाइकी का, कैल्विनेटर में पेंगुइन का साइन होता है, डिज़ाइन होता है, ये बेटा ब्रांड के वो पार्ट है, वो डिज़ाइन है, वो सिंबल है जिनको हम बोल नहीं सकते, सिर्फ देख सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो उसको मार्क बोलते हैं, मतलब मार्क मतलब साइन। तो ब्रांड मार्क और ब्रांड नेम ये दोनों ब्रांड के ही कॉम्बिनेशन है या ब्रांड के ही दोनों ही पार्ट है, राइट बेटा। नेक्स्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ट्रेडमार्क। ट्रेडमार्क क्या होता है बेटा? जब आप ब्रांड को ना लीगली प्रोटेक्ट करा लेते हो, जब आप लीगली प्रोटेक्शन ले लेते हो कि आपके ब्रांड को कोई कॉपी ना कर पाए, कोई यूज़ ना कर पाए, कोई उसका कमर्शियल यूज़ ना कर पाए, ठीक है, जब वो लीगल प्रोटेक्शन मिल जाती है, रजिस्टर्ड करा लेते हो गवर्नमेंट अथॉरिटी से, तब वो आपका ट्रेडमार्क बन जाता है। क्या बन जाता है वो? आपका ट्रेडमार्क बन जाता है। तो जब when a brand और पार्ट ऑफ ब्रांड, मतलब टोटल ब्रांड या कोई ब्रांड का पार्ट, जब आप लीगल प्रोटेक्शन ले लेते हो तो उसको हम ट्रेडमार्क बोलते हैं। ठीक है, अब फिर से वही कि एक एक्सक्लूसिव राइट होता है कि सिर्फ उस ब्रांड नेम को, डिज़ाइन को, सिंबल को सिर्फ आप ही यूज़ कर सकते हो। ठीक है, अंडरस्टैंड बेटा? कोई और दूसरी फर्म जो है उस ब्रांड नेम को या ब्रांड मार्क को यूज़ नहीं कर सकती। ओके बेटा, तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अभी इस ये थोड़े लंबी हो जाएगी वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इस गुड ब्रांड नेम की क्वालिटी लेकर आऊँगी, ठीक है, और उसके बेनिफिट्स लेकर आऊँगी, राइट बेटा। आ, तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video.